अमेरिका में कॉरोनगी वाइर्स लाशें बिचा रहा है अमेरिका अब दुनिया का एक मात्र ऐसा देश बन चुका है जहाँ एक दिन के अंदर 2,000 से जादा लोगों की मौत हुई है अमेरिका में पिछले 24 घंटे में 2,108 लोगों की मौत हुई है यांकडे कोरोना वाइरस की संक्रमन पर नजर रखने वाली संस्था जॉन हॉपकिन्स इनवासिटी ने जारी किये हैं और साथ ही आपको बता दें कि गुरुवार को अमेरिका में लगभग सत्रा सो लोगों की मौत हुई थी शुक्रवार को दुनिया भर में कोरोना वाइरस से मणने वालों की संख्या एक लाख को पार कर चुकी है शुक्रवार को दुनिया भर में संक्रमितों की संख्या 17 लाख के आसपास पहुँच गई जबकि इसे मौत की संख्या 1,02,000 तक पहुँच चुकी है